हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों, आज हम DELED 2nd semester fifth paper सामाजिक अध्ययन पढ़ रहे हैं और इसके अंतर्गत हम लोग देख रहे हैं लघु उत्तरीय प्रश्न। तो दोस्तों, इसमें आपके टोटल सिक्स पार्ट तक हो चुके हैं। आज हम देखेंगे पार्ट नंबर सेवन। तो दोस्तों, यहाँ पर हम लोग क्वेश्चन पढ़ने से पहले आपको इन्फॉर्म करना चाहते हैं कि आपका पवन सीरीज इंग्लिश का शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन, जिस जो लघु उत्तरीय क्वेश्चन होते हैं, टोटल कंप्लीट हो चुके हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। और साथ ही अगर यहाँ पर हम बात करें प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास सेकंड पेपर, इसके भी लघु उत्तरीय प्रश्न है, राजन सीरीज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। इसके अलावा आप प्लेलिस्ट, इस चैनल की प्लेलिस्ट के माध्यम से भी आप ये सारे लिंक प्राप्त कर सकते हैं। तो आपको जहाँ भी सुविधा हो आप वहाँ से अपनी स्टडी करिए। तो चलिए देखते हैं इसमें क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए, मौर्यों की प्रशासनिक व्यवस्था का वर्णन कीजिए, आपके डीएलएड 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले हम आंसर पढ़ने से पहले मौर्य साम्राज्य के विषय में जान लेते हैं, क्योंकि दोस्तों मौर्य साम्राज्य से संबंधित आपके चाहे चंद्रगुप्त मौर्य हों या फिर बिंदुसार हों या अशोक हों, इन सबसे बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जाम के लिए। तो इस दृष्टिकोण से हम आपको मौर्य साम्राज्य और बिंदुसार और अशोक के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य बताने जा रहे हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था। चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म 345 ईसा पूर्व में हुआ था। धनानंद को हराने में चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य की मदद की थी, जो बाद में चंद्रगुप्त का प्रधानमंत्री बना। चाणक्य कौटिल्य विष्णुगुप्त द्वारा लिखित पुस्तक है अर्थशास्त्र, जिसका संबंध राजनीति से है। क्लियर। चंद्रगुप्त मगध, मगध की गद्दी पर 322 ईसा पूर्व में बैठा और चंद्रगुप्त जैन धर्म का अनुयायी था। चंद्रगुप्त ने अपनी अंतिम समय कर्नाटक के श्रवणबेलगोला नामक स्थान पर बिताया। सेल्यूकस निकेटर ने अपनी पुत्री कार्नेलिया की शादी चंद्रगुप्त मौर्य के साथ कर दी और युद्ध की संधि शर्तों के अनुसार चार प्रांत काबुल, कंधार, हेरात और मकरान चंद्रगुप्त को दिए। चंद्रगुप्त मौर्य ने जैनी गुरु भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा ली। मेगस्थनीज सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था, जो चंद्रगुप्त के दरबार में रहता था। मेगस्थनीज द्वारा लिखी गई पुस्तक इंडिका है। चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस के बीच हुए युद्ध का वर्णन एपियस ने किया और प्लूटार्क के अनुसार चंद्रगुप्त ने सेल्यूकस को 500 हाथी उपहार में दिए थे। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में श्रवणबेलगोला में उपवास द्वारा हुई। तो दोस्तों, इसके इस उपवास को कहता है संलेखना पद्धति। तो दोस्तों, अब हम देखते हैं यहाँ पर बिंदुसार के विषय में। चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी बिंदुसार था, जो दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में मगध की गद्दी पर बैठा। तो दोस्तों, जब ये अपने उपवास के लिए श्रवणबेलगोला चला जाता है दो सौ अंठानवे, तो ये इसको यानी कि अपने उत्तराधिकारी बिंदुसार को राजगद्दी सौंप कर जाता है। बिंदुसार अमित्रघात के नाम से जाना जाता है। अमित्रघात का अर्थ होता है शत्रु विनाशक। बिंदुसार आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था।
और जो चंद्रगुप्त था वो जैन धर्म का अनुयायी था। क्लियर? इसने जैन जैन गुरु भद्रबाहु से जैन धर्म की शिक्षा ली थी चंद्रगुप्त ने, और जो बिंदुसार था वो आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। वायु पुराण में बिंदुसार को भद्रसार या वारिसार कहा गया है। स्ट्रेबो के अनुसार यूनानी शासक एंटियोकस ने बिंदुसार के दरबार में डायमेकस नामक राजदूत भेजा। इसे ही मेगस्थनीज का उत्तराधिकार उत्तराधिकारी माना जाता है। क्लियर? जैन ग्रंथों में बिंदुसार को सेन, सिंहसेन कहा गया है और बिंदुसार के शासनकाल में तक्षशिला में हुए दो विद्रोहों का वर्णन है। इस विद्रोह को दबाने के लिए बिंदुसार ने पहले अशोक को और बाद में सुसीम को भेजा था। क्लियर? तो दोस्तों बिंदुसार का ही पुत्र अशोक है। एथेनियंस के अनुसार बिंदुसार ने सीरिया के शासक एंटियोकस से मदिरा, सूखे अंजीर एवं एक दार्शनिक भेजने की प्रार्थना की थी। बौद्ध विद्वान तारानाथ ने बिंदुसार को सोलह राज्यों का विजेता बताया है। और अब हम देखते हैं इसके जो उत्तराधिकारी अशोक के बारे में। बिंदुसार का उत्तराधिकारी अशोक महान, जो दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में मगध की राजगद्दी पर बैठा। राजगद्दी पर बैठने के बाद अशोक अवंती का राज्यपाल था। तो दोस्तों ये सारे मतलब जो आपके यहाँ पे ये सारे मेन मेन पॉइंट हम आपको इसीलिए बता रहे हैं कि अगर इससे संबंधित आपके कोई भी अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन भी आए तो आपको कोई दिक्कत ना हो। मास्की एवं गुर्जरा अभिलेख में अशोक का नाम अशोक मिलता है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत बनता है। और पुराणों में अशोक को अशोक वर्धन कहा गया। अशोक ने अपने अभिषेक के आठवें वर्ष लगभग दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया और कलिंग की राजधानी तोसली पर अधिकार कर लिया। उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु से अशोक को बौद्ध धर्म की दीक्षा दी। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, जो चंद्रगुप्त मौर्य था वो जैन धर्म का अनुयायी था, और जो यहाँ पर इसके पहले हम लोगों ने देखा था कि जो बिंदुसार था वो आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था, और जो अशोक है वो बौद्ध धर्म की दीक्षा ली। तो एक तरह से जो ये तीनों शासक हैं ये तीनों अलग-अलग धर्म को मानने वाले थे। इसने उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु से अशोक ने बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी। अशोक ने आजीवकों को रहने हेतु बराबर की पहाड़ियों पर पहाड़ियों में चार गुफाओं का निर्माण करवाया। आजीवक संप्रदाय जो कि इसके पिताजी जिस संप्रदाय को मानते थे, तो इसने आजीवकों को रहने के लिए बराबर की पहाड़ियों में चार गुफाओं का निर्माण करवाया, जिनका नाम कर्ज, चौपार, सुदामा और विश्व झोपड़ी था। अशोक की माता का नाम सुभद्रांगी था। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था। भारत में शिलालेख का प्रचलन सर्वप्रथम अशोक ने ही किया था। जो शिलालेख पर लिखने का जो कार्य होता था वो उसका प्रचलन अशोक ने ही किया था। अशोक ने शिलालेख में ब्राह्मी, खरोष्ठी, ग्रीक और अरमाइक लिपि का प्रयोग किया था। तो ग्रीक एवं अरमाइक लिपि का अभिलेख अफगानिस्तान से, खरोष्ठी लिपि का अभिलेख उत्तर पा, पश्चिम पाकिस्तान से और शेष भारत से ब्राह्मी लिपि के अभिलेख मिलते हैं।
अशोक के अभिलेखों को तीन भागों में बांटा जा सकता है, शिलालेख, स्तंभलेख और गुहालेख। अशोक के शिलालेख की खोज पादेट्री थैलर ने की थी। इनकी संख्या चौदह है। तो दोस्तों, अशोक के जो शिलालेख हैं, इसकी खोज 1750 ईस्वी में पादेट्री फैंथेलर ने की थी और इनकी संख्या चौदह है। क्लियर? अशोक के अभिलेख को पढ़ने में सबसे पहली सफलता अठारह ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप को हुई। क्लियर? तो यहाँ पर दोस्तों ये सारी चीज़ें हैं। और दोस्तों इसके अभिलेख में पहला शिलालेख में पशु बल की निंदा की गई है और पांचवें शिलालेख में धर्म मात्रों की नियुक्ति के विषय में जानकारी है और छठे शिलालेख में आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी गई है। और दोस्तों इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो शिलालेख है, अशोक का तेरहवां शिलालेख जो है, टोटल चौदह है। तो तेरहवें शिलालेख में इसमें कलिंग युद्ध का वर्णन एवं अशोक के हृदय परिवर्तन की बात कही गई है। इसी में पड़ोसी राजाओं का भी वर्णन है। तो दोस्तों जो तेरहवां शिलालेख है वो अशोक के कलिंग विजय से संबंधित है और इसी विजय के बाद से ही जो बहुत ज़्यादा नरसंहार को देखने के बाद अशोक का हृदय परिवर्तन होता है और वो जैन धर्म को अपनाता है। क्लियर? और चौदहवें शिलालेख में अशोक ने जनता को धार्मिक जीवन बिताने के लिए प्रेरित किया। और दोस्तों यहाँ पे एक महत्वपूर्ण पॉइंट है कि प्रयाग स्तंभ लेख यह पहले कौशाम्बी में स्थित था। इस स्तंभ लेख की अकबर ने इलाहाबाद के किले में स्थापित कराया। क्लियर? तो इससे संबंधित यही सारे क्वेश्चन बनते हैं मौर्य काल से संबंधित। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम देखेंगे मौर्यों की प्रशासनिक व्यवस्था का वर्णन। चूंकि ये क्वेश्चन, ये तो आपका मेन क्वेश्चन तो यही था, लेकिन इससे संबंधित जितने भी मौर्य वंश से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनते हैं वो सारी चीज़ें हमने आपको बताई। इसीलिए बताई कि इससे संबंधित अगर कोई भी लघु उत्तरीय, अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन आता है तो उसको आप कर ले जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने डिटेल से आपको बताया। तो दोस्तों इसका उत्तर देखते हैं। मौर्य काल में मौर्य सम्राट निरंकुश थे, किंतु वे स्वेच्छाचारी नहीं थे। सम्राट प्रजा को अपने पुत्रों की भांति समझ, समझता था। वह जनता के प्रति समर्पित होकर कार्य करता था। मौर्य काल में राजा की सहायता हेतु एक मंत्री परिषद होती थी। इसमें 12 से लेकर के 20 तक मंत्री होते थे। आवश्यकता अनुसार बस दोस्तों यहाँ पर देखिए, ये सबसे ज़्यादा ध्यान देने योग्य बात है कि जो मौर्य काल था उसमें राजा की सहायता हेतु मंत्री परिषद थी और इसमें जो मंत्रियों की संख्या थी वो 12 से लेकर के 20 तक थी।
आवश्यकता अनुसार इसमें कम या ज़्यादा भी हो सकते थे। शासन की सुविधा हेतु चंद्रगुप्त मौर्य ने 18 विभागों की स्थापना की थी। मौर्य काल में अनेक प्रांत थे। प्रांत अनेक मंडलों में बांटे गए थे, जिसमें महामात्य शासन करते थे। नगरों एवं गाँवों का प्रबंध पृथक से किया गया था। इस समय की न्याय व्यवस्था सुगठित थी और दंड विधान भी कठोर था, इसलिए अधिक अपराध नहीं होते थे। क्लियर? तो ये इसके प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में था। बाकी बाकी चीज़ें तो हमने आपसे डिस्कस कर ही ली है। अब हम चलते हैं यहाँ पे देखिए, गुप्तकालीन प्रमुख बंदरगाह कौन सा था? ये आपके क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। गुप्तकालीन बंदरगाह कौन सा था? ये आपके डीएलएड 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। उत्तर देखते हैं, ताम्रलिपि गुप्त काल का अच्छा बंदरगाह था, जहाँ से विदेशी व्यापार होते थे। तो दोस्तों गुप्त काल के विषय में यहाँ पे हम थोड़ा सा जान लेते हैं, चूंकि यहाँ पे लघु उत्तरीय क्वेश्चन है और बहुत ही कम दिया हुआ है। तो दोस्तों गुप्त काल के विषय में हम आपको बता रहे हैं, गुप्त साम्राज्य गुप्त साम्राज्य का उदय तीसरी शताब्दी के अंत में प्रयाग के निकट कौशाम्बी में हुआ था और गुप्त वंश का संस्थापक श्रीगुप्त 240 से 280 ईस्वी था इसका शासनकाल। तो दोस्तों अक्सर यही सारी चीजें पूछता है कि गुप्त वंश की स्थापना किसने की थी, उस श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी घटोत्कच हुआ। क्लियर? और गुप्त वंश का प्रथम महान सम्राट जो था वो चंद्रगुप्त प्रथम था। इसने लिच्छवी वंश की राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया और इसने महाराजा धीराज की उपाधि भी धारण की। तो दोस्तों चंद्रगुप्त प्रथम ने ही महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। और दोस्तों समुद्रगुप्त ने इसका दूसरा जो बात करें तो चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी समुद्रगुप्त हुआ। Samudragupta called the Napoleon of India, आपको ये स्टेटमेंट आपने इंग्लिश में अक्सर देखा और सुना होगा। तो दोस्तों चंद्रगुप्त प्रथम का ही उत्तराधिकारी था समुद्रगुप्त, जो 335 ईस्वी में राजगद्दी पर बैठा। इसने आर्यावर्त के 9 शासकों और दक्षिणावर्त के 12 शासकों को पराजित किया। इन्हीं विजय विजयों के कारण ही इसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है। तो दोस्तों अब आप कहीं भी कंफ्यूज ना होइएगा कि समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन क्यों कहा जाता है। इसने आर्यावर्त के 9 शासकों को और दक्षिणावर्त के 12 शासकों को पराजित किया था, जिसकी वजह से ही इसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है। तो दोस्तों समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था हरिसेन, जिसने इलाहाबाद प्रशस्ति लेख की रचना की। समुद्रगुप्त विष्णु का उपासक था। समुद्रगुप्त ने ही अश्वमेधकर्ता की उपाधि धारण की थी। समुद्रगुप्त संगीत प्रेमी था, ऐसा अनुमान उनके सिक्कों पर उसे वीणा वादन करते हुए दिखाए जाने से लगाया गया है। समुद्रगुप्त ने विक्रमांक की उपाधि धारण की थी, इसे कविराज भी कहा जाता है। क्लियर? समुद्रगुप्त का जो उत्तराधिकारी था वो चंद्रगुप्त द्वितीय हुआ, जो 380 ईस्वी में राजगद्दी पर बैठा। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में ही, शासनकाल में ही चीनी यात्री फाह्यान भारत आया था और शकों पर विजय के उपलक्ष्य में चंद्रगुप्त द्वितीय ने चांदी के सिक्के चलाए थे।
चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी कुमारगुप्त प्रथम या गो, गोविंद गुप्त हुआ। क्लियर? नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त ने की थी। तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चन बहुत ही छोटे छोटे क्वेश्चन है जो आप अगर आप एक बार सुने रहेंगे तो अगर इस तरह का क्वेश्चन आता है तो आप जरूर कर ले जाएंगे कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त यानी कि चंद्रगुप्त का ही उत्तराधिकारी कुमार गुप्त ने किया था। और दोस्तों यहाँ पर हम बात करें तो ह्वेनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में जो कि चीनी यात्री था वो भारत आया था और वो भारत में पंद्रह वर्षों तक रहा। और दोस्तों जो ह्वेनसांग था वो नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने के लिए ही, चूंकि वो बौद्ध भिक्षु था, वो अपनी अध्ययन के लिए ही भारत आया था। तो ये सारे जो छोटी-छोटी बातें होती हैं यही इस कहीं ना कहीं इससे आपके जो क्वेश्चन है वन वर्ड्स वाले क्वेश्चन ये तैयार हो जाते हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय का जो उत्तराधिकारी था वो कुमारगुप्त था और कुमारगुप्त का ही उत्तराधिकारी स्कंदगुप्त है। स्कंदगुप्त ने ही गिरनार पर्वत पर सुदर्शन झील का पुनरुद्धार किया था। तो दोस्तों स्कंदगुप्त से यानी कि आप समझने की कोशिश करिए कि चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी कुमारगुप्त गुप्त प्रथम और कुमारगुप्त का उत्तराधिकारी स्कंदगुप्त, और स्कंदगुप्त ने ही गिरनार पर्वत पर सुदर्शन झील का पुनरुद्धार किया था। तो दोस्तों स्कंदगुप्त से सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन यही बनता है कि सुदर्शन झील का निर्माण पुनर्निर्माण किसने करवाया था। क्लियर? तो ये सारी चीजें हो गई। अब हम इससे संबंधित जितने भी इस तरह के क्वेश्चन होते हैं वो आपको हमने बता दिए हैं। तो दोस्तों और दोस्तों गुप्त काल में उज्जैन सर्वाधिक महत्वपूर्ण, गुप्त काल में उज्जैन सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र था। क्लियर? तो कभी-कभी व्यापारिक केंद्र की अगर बात होती है गुप्त काल में तो उज्जैन ही सबसे महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र था। और गुप्त राजाओं ने ही सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं जारी की। इनकी स्वर्ण मुद्राओं को अभिलेख में दीनार कहा गया है। क्लियर? गुप्त सम्राट वैष्णव धर्म के अनुयायी थे। और दोस्तों देखिए गुप्त कालीन प्रसिद्ध मंदिर जरूर पूछता है। मैंने देखा भी है कि आपके अति लघुत्तरीय में दशावतार मंदिर पूछा है। तो दोस्तों गुप्तकालीन प्रसिद्ध मंदिर जो है विष्णु मंदिर जबलपुर प्रदेश में है और शिव मंदिर भूमरा नगौदा मध्य प्रदेश में, पार्वती मंदिर नैना कुठार मध्य प्रदेश में है, दशावतार मंदिर देवगढ़ झांसी उत्तर प्रदेश में है, शिव मंदिर खोह नागौद मध्य प्रदेश में है, भीतरगांव मंदिर भीतरगांव कानपुर उत्तर प्रदेश में है, लक्ष्मण मंदिर ईंटों द्वारा निर्मित।
तो दोस्तों भीतर गांव का जो लक्ष्मण मंदिर है वो ईंटों के द्वारा निर्मित है। तो दोस्तों यूपी के जो मेन मंदिर है, जो दशावतार मंदिर यानी कि देवगढ़ झांसी उत्तर प्रदेश और भीतर गांव मंदिर भीतर गांव कानपुर उत्तर प्रदेश, ये सारी चीज़ें आप जरूर एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ये सारे क्वेश्चन हमने देखे हैं कि आपके पहले के जो भी क्वेश्चन पेपर हैं उसमें दिए हुए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अजंता में निर्मित कुछ उनतीस गुफाओं में वर्तमान में केवल छह ही शेष है। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में संस्कृत भाषा का सबसे प्रसिद्ध कवि कालिदास थे। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहने वाला आयुर्वेदाचार्य धन्वंतरी थे। और दोस्तों गुप्त काल में विष्णु शर्मा द्वारा लिखित पंचतंत्र संस्कृत को संसार का सर्वाधिक प्रचलित ग्रंथ माना जाता है। बाइबल के बाद इसका दूसरा स्थान है। ये सारी चीज़ें मैंने आपको उसके पहले भी बताई है। तो आर्यभट्ट ने आर्यभट्टियम एवं सूर्य सिद्धांत नामक ग्रंथ लिखे थे। इसी ने सर्वप्रथम बताया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। और चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहने वाले कुछ प्रमुख विद्वान थे आर्यभट्ट, वराहमिहिर, धन्वंतरी, ब्रह्मगुप्त। ये सारी चीज़ें भी हमने आपको डिस्कस की थी। हम मंदिर बनाने की कला का जन्म गुप्त काल में ही हुआ। संस्कृत सांस्कृतिक उपलब्धियों के कारण गुप्त काल को भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है। तो ये सारी चीज़ें गुप्त काल से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण थी जो मैंने आपको बताई। अब है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, दक्षिण के मंदिरों की विशेषताएं लिखिए। ये आपके डीएलएड 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों दक्षिण के मंदिरों में गुहा मंदिर चट्टानों को काट कर बनाए गए हैं। पहला इसकी ये विशेषता है कि जो दक्षिण के मंदिर हैं, दक्षिण भारत जिसको हम कहेंगे, कि मंदिर जो है वो गुहा मंदिर चट्टानों को काट कर बनाए गए हैं। और दूसरा हम देखें तो मंदिरों की मूर्तियों पर गांधार कला का प्रभाव था। और नंबर थ्री पर हम देखें दक्षिण के मंदिरों में पत्थरों का प्रयोग किया गया है। और नंबर फोर पर हम देखें तो दक्षिण के मंदिरों में खंभों का प्रयोग बहुत बहुत किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मेन मेन क्या है कि जो मंदिर है वो चट्टानों को काट कर बनाए गए हैं और जो उनकी मूर्तियां हैं वो गांधार कला का प्रभाव है उस पर था। और दक्षिण के मंदिरों में पत्थरों का प्रयोग किया गया है, दक्षिण के मंदिरों में खंभों का प्रयोग किया गया है। तो ये सब इसकी विशेषताएं हैं। अब हम देखेंगे दोस्तों यहाँ पर next question, question number thirty eight, मौलिक कर्तव्यों के संदर्भ में अपने विचार लिखिए। ये आपके डीएलएड 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों मौलिक कर्तव्यों के संदर्भ में। हमारे मूल संविधान में कर्तव्यों की व्यवस्था नहीं थी। संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया है। भारतीय संविधान के अनुसार 10 मौलिक कर्तव्य बताए गए हैं। तो संविधान का पालन करना, उनके आदेशों और संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान के प्रति सम्मान प्रकट करना, ये आपका पहला मौलिक कर्तव्य है। अब हम देखें यहाँ पर दूसरा आपका राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम के उदात्त आदर्शों का आदर तथा अनुगमन करना। नंबर तीसरे पर भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को बनाए रखना। और नंबर चौथे पर है आपका देश की प्रतिरक्षा करना और जब कभी ऐसा करने को कहा जाए तो राष्ट्रीय सेवाएँ करना। और नंबर फाइव पर हम देखें भारत के सभी लोगों के बीच सौहार्द और सामान्य भाईचारे की भावना को बढ़ावा देना तथा भिन्न भिन्न धर्मों, वर्गगत विभिन्नताओं के बीच एकता को बनाए रखना तथा महिलाओं के सम्मान के विरुद्ध कार्य ना करना। क्लियर? अब हम देखें नंबर यहाँ पर सिक्स पर है हमारी संयुक्त सभ्यता के वंशगत वैभव को उचित मूल्य प्रदान करना तथा उनको सुरक्षित बनाए रखना। और नंबर सेवन पर है प्राकृतिक वातावरण को सुरक्षित रखना, सुधारना तथा जीवित प्राणी के प्रति सहानुभूति का भाव रखना। तो दोस्तों ये सारे हमारे मौलिक कर्तव्य हैं। और नंबर एट पर हम देखें वैज्ञानिक तथा मानवतावादी दृष्टिकोण अपनाना। और यहाँ पर नंबर नाइन पर हम देखें सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा कर रखना और हिंसा का त्याग करना। अब हम देखें नंबर टेन। तो दोस्तों नंबर टेन है व्यक्तिगत तथा सामूहिक क्रियाकलापों से सभी क्षेत्रों में उत्तमता प्राप्त करना। व्यक्तिगत तथा सामूहिक क्रियाकलापों से सभी क्षेत्रों में उत्तमता प्राप्त करना। क्लियर? तो दोस्तों यहाँ पर हम देखिए संविधान में सर्वा सर्व शिक्षा अभियान को सफल बनाने के लिए निःशुल्क और शिक्षा के संदर्भ में एक और मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया कि माता पिता और सभी पाल्यों का यह कर्तव्य है कि वो अपने छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को स्कूल भेजना यानी कि स्कूल पहुंचाना सुनिश्चित करें। इस प्रकार वर्तमान समय में जो मौलिक कर्तव्य हो गए हैं वो टोटल यहाँ पर कितने हो गए हैं, वो अब टोटल यहाँ पर ग्यारह हो गए। तो ये नंबर ग्यारह है कि जो भी संविधान में सर्व शिक्षा अभियान को सफल बनाने के लिए निःशुल्क और शिक्षा के संदर्भ में एक और मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया कि माता पिता और सभी पाल्यों का यह कर्तव्य है कि वो अपने छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को स्कूल पहुंचाना सुनिश्चित करें। इस प्रकार वर्तमान समय में जो मौलिक कर्तव्य हैं वो ग्यारह हो गए हैं। क्लियर? तो दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अगर ये आपका वन वर्ड्स में पूछता है तो आपको सीधे मौलिक कर्तव्यों की संख्या ग्यारह लिखनी है। अगर आपको ये लघु उत्तरीय में पूछा पूछता है क्वेश्चन तो आपको ये सारी चीज़ें डिटेल करनी होंगी। दोस्तों यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर ये आपका है थर्टी नाइन, जल के स्रोत कौन कौन से हैं लिखिए। ये आपके डीएलएड 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो उत्तर देखते हैं, झील, नदियाँ, हिम हिम नदियाँ और भूमिगत जल और वर्षा। तो दोस्तों ये आपके जल के स्रोत हैं, झील, नदियाँ, हिम नदियाँ, यानी कि जो बड़े बड़े हिमनद होते हैं, जो बड़े बड़े बर्फ की शिलाएं होती हैं, उनसे हिम नदियों का निर्माण होता है। तो और भूमिगत जल और नंबर फाइव पर है वर्षा।
दोस्तों यहाँ पर हिमनदी का मतलब होता है जो ग्लेशियर से निकलने वाली नदियाँ होती हैं, उन्हें ही हिमनदियाँ कहते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, वायु क्या है, वायु के गर्म होने का क्या कारण परिणाम होता है, होने का क्या परिणाम होता है, वायु के गर्म होने का क्या परिणाम होता है, ये डीएलएड 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। वायु सभी जीवधारियों के लिए जीवनदायिनी है, वायु के अभाव में जीवित नहीं रह सकते हैं। वायु के चारों ओर वायु की अदृश्य परत विद्यमान है जो एक लिफाफे की भांति पृथ्वी को घेरे हुए है। वायु के गर्म होने पर ओजोन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। ओजोन परत हमारे गर्म सूरज से आने वाली उष्मा को फिल्टर करके हम तक पहुंचाती है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए वायु के बारे में कितने अच्छे ढंग से बताया गया है। तो चूंकि आपको वायु के बारे में तो पता ही है, और जब वायु गर्म होती है तो ओजोन परत, परत जो है उसका ओजोन परत पर उसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। जो दोस्तों ओजोन परत है, ओजोन परत हमारी सूर्य से आने वाले जो अल्ट्रावायलेट किरणें होती हैं उनको रोकती है। और साथ ही दोस्तों बात करें तो ओजोन परत में क्षरण होने के कारण ही जो ग्लेशियर हैं वो पिघल रहे हैं। तो ये सारे कारण होते हैं कहीं ना कहीं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा कि हमारा ये प्रयास आपको कैसा लगता है। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारे सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।